Hello everyone, welcome to our channel Lata Shikshan Sansthan. हमारे चैनल लता शिक्षण संस्थान में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आप सबके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आई हूँ और ये अपडेट जो है Jssc की ओर से निकल करके आ रही है। तो आप सभी तैयार हो जाइए, Jssc की ओर से फिर एक नई वैकेंसी की नोटिफिकेशन आ चुका है। तो क्या किस वैकेंसी का नोटिफिकेशन आया है, क्या क्वालिफिकेशन रखा गया है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में पूरी डिटेल में जानेंगे। तो पूरी डिटेल जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। जब तक आप कंप्लीट वीडियो नहीं देखेंगे आपको सारी चीज़ें समझ में नहीं आएंगे। कितने पोस्ट हैं, किस चीज़ का वैकेंसी है, कब से फॉर्म Apply होगा, कौन फॉर्म को Apply कर सकते हैं, कौन नहीं कर सकते, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में पूरी डिटेल में देखेंगे। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं ये वैकेंसी जो है Jssc की ओर से निकल करके आई है। विज्ञापन संख्या विज्ञापन संख्या जीरो सात दो हज़ार बाईस। झारखंड इंटरमीडिएट स्तर कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर में हिंदी टंकन अर्हता धारक पद हेतु संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 नियमित भर्ती। यानी कि ये वैकेंसी जो है इंटरमीडिएट स्तर का है। जो भी इंटर किए हुए हैं, इंटरमीडिएट स्तर के क्वालिफिकेशन रखते हैं और वो भर सकते हैं इस फॉर्म को। और क्या है कि कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर में हिंदी टंकन अर्हता धारक, यानी कि कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग वालों के लिए ये वैकेंसी है। आगे हम लोग इसी प्रकार से पूरी डिटेल में इस वैकेंसी के बारे में पूरी डिटेल में विस्तार पूर्वक डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप सबसे हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल में अभी तक नए हैं, चैनल को Subscribe नहीं किए हैं, तो सबसे पहले चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि झारखंड से जो भी वैकेंसी आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और उस कोई भी नोटिफिकेशन झारखंड से निकल करके आता है तो उसका मैं जल्द से जल्द नोटिफिकेशन पहुंचाने की, उसका नोटिफिकेशन वीडियो बनाने बनाकर पहुंचाने की कोशिश करती हूं। तो आप इसी तरह से झारखंड के हर वैकेंसी के अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ, दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि आपके साथ साथ उन्हें भी वैकेंसी की जानकारी हो सके। तो सबसे पहले हम लोग फर्स्ट पॉइंट में देख लेते हैं, कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के पत्रांक छियासी सौ सोलह दिनांक अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस द्वारा नगर विकास एवं आवास विभाग अंतर्गत निम्न वर्गीय लिपिक कार्यालय सहायक सह लेखापाल, लेखालिपिक, लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर, यानी इन सभी पदों के लिए जो है वैकेंसी निकाली गई है।
फॉर्म Apply इस वैकेंसी का होगा आपका ऑनलाइन मोड में, ऑनलाइन आप Apply कर सकते हैं Jssc के ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर। अब हम लोग देख लेते हैं परीक्षा शुल्क, क्या इसका परीक्षा शुल्क रखा गया है। तो परीक्षा शुल्क इसका सौ रुपया रखा गया है। परीक्षा शुल्क में छूट भी दिया गया है। राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए मात्र पचास रुपये लगेंगे। वही जो है आपका कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड रांची पत्र अंक पचासी सौ उनसठ दिनांक तेईस दस दो हज़ार उन्नीस के आलोक में, यानी इसके आधार पर झारखंड राज्य के फोर्टी परसेंट अथवा इससे अधिक निःशक्तता वाले दिव्यांग अभ्यर्थियों को परीक्षा शुल्क में छूट अनुमान्य, यानी कि जो भी दिव्यांग कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उन्हें किसी प्रकार का शुल्क नहीं लगेगा, फी नहीं लगेगा। बाकी जनरल कैटेगरी के लिए, जनरल ओबीसी के लिए आपका सौ रुपया, एससी एसटी कैटेगरी के लिए है मात्र पचास रुपये। फी जो है आपका रिफंडेबल नहीं होगा, नॉन रिफंडेबल होगा। अब देखते हैं रिक्तियों का विवरण। सबसे फर्स्ट है आपका पद का जो नाम है, उसके बाद आरक्षण कोटि है, कुल कितने पद है, यहाँ सारे कैटेगरी दिए गए हैं, किस कैटेगरी में कितने पद है। फर्स्ट में है निम्न वर्गीय लिपिक कार्यालय सहायक स लेखापाल, लेखा लिपिक एवं लेखापाल स कंप्यूटर ऑपरेटर, नगर विकास एवं आवास विभाग। टू में भी वही है। थ्री में है आपका स्टेनोग्राफर। इस तरह से आप सारे पोस्ट को देख लेंगे, आपको पीडीएफ मिल जाएगा। हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में telegram चैनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और वहां आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से आप सारे पोस्ट को देख लेंगे पीडीएफ डाउनलोड करके। यानी कि ये वैकेंसी जो निकल करके आ रही है, इसके कुल पोस्टों की संख्या जो है लगभग नौ सौ छियासी है। नौ सौ नौ सौ छियासी पोस्ट पर वैकेंसी निकल कर आ रही है, यानी कि इतने पोस्ट रिक्त हैं। आगे हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं फाइव नंबर में है आपका जो है वेतनमान और न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता है, क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है और क्या पे ग्रेड रहेगा। तो यहाँ सैलरी रहेगी आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये और से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये तक। इसमें क्वालिफिकेशन जो है मांगा गया है कौशल प्रशिक्षण के लिए आशु लिपिक परीक्षा में सफल होने के लिए अभ्यर्थियों की हिंदी टंकन कम से कम तीस शब्द प्रति मिनट होनी चाहिए। हिंदी आंसू लेख में अस्सी शब्द प्रति मिनट तथा अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के अभ्यर्थियों के लिए आंसू लेख में अस्सी शब्द प्रति मिनट तथा हिंदी टाइपिंग में पच्चीस शब्द प्रति मिनट की, की गति होनी चाहिए। तो ये कौशल प्रशिक्षण के लिए ये आपका क्राइटेरिया फुलफिल होनी चाहिए कि एक मिनट में आपको थर्टी वर्ड कम से कम हिंदी में टाइपिंग आनी चाहिए। इस प्रकार से सारे पोस्ट का दिया गया है, देख सकते हैं आप, पीडीएफ पढ़ सकते हैं। अब है न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता। अभ्यर्थियों से उपरोक्त पद के विरोध आवेदन प्राप्त करने प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक उक्त तालिका के स्तंभ चार में अंकित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता धारित करना अनिवार्य होगा। शैक्षणिक योग्यता के लिए ऑनलाइन आवेदन देने की अंतिम तिथि को आधार आधार तिथि रेफरेंस डेट माना जाएगा, यानी कि आधार तिथि, आधार में जो तिथि रहेगा वही आपका माना जाएगा। यदि कोई अभ्यर्थी इस तिथि तक निर्धारित शैक्षणिक योग्यता धारित नहीं करते हैं तो वे आवेदन भरने के लिए अयोग्य समझे जाएंगे। आगे देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट में क्या दिया हुआ है। आपका झारखंड से मैट्रिक और मैट्रिक इंटर की शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए और यहाँ के रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश की जानकारी भी होनी चाहिए। अब देखते हैं नेक्स्ट में दिया गया है आयु सीमा। क्या आयु सीमा रखा गया है इस वैकेंसी के लिए, इसको भी हम लोग देखते हैं। उक्त पदों के संदर्भ में उम्र की गणना निम्नलिखित संदर्भ तिथियों के आधार पर की जाएगी। अब क्या दिया गया है, लिपिक निम्न वर्गीय लिपिक के लिए दिया गया है सह सहायक सह लेखापाल, लेखा लिपिक और लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर। इसके लिए क्या है कि न्यूनतम उम्र सीमा की गणना जो की गई है एक एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक होनी चाहिए। सभी के लिए अलग अलग दिया गया है। इसमें देखिए दिया गया है एक आठ दो हज़ार इक्कीस रखा गया है न्यूनतम उम्र की सीमा। उसके बाद आगे नेक्स्ट जो है यहाँ देख सकते हैं आप एक आठ दो हज़ार बाईस रखा गया है। तो इन सारी चीज़ों को आप डिटेल में पीडीएफ पढ़ सकते हैं, पढ़ लीजिएगा। क्या होनी चाहिए एक आठ दो हज़ार इक्कीस को न्यूनतम उम्र क्या होनी चाहिए, तो आपका एटीन ईयर होनी चाहिए। क्या है एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक आपका एटीन ईयर होनी चाहिए न्यूनतम उम्र। और अधिकतम उम्र सीमा क्या रखा गया है, अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग रखा गया है, तो ये भी हम लोग देखते हैं। क्या है न्यूनतम उम्र सीमा जो है अठारह वर्ष होनी चाहिए। अधिकतम उम्र सीमा कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग के संकल्प संख्या इतना छः सौ नौ दिनांक पच्चीस एक दो हज़ार सोलह द्वारा यथा निर्धारित किया गया है। क्या किया गया है, अनारक्षित व आर्थिक कमजोर वर्ग के लिए पैंतीस वर्ष रखा गया अधिकतम उम्र सीमा। अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी बी सी वन के लिए और बी सी टू के लिए दोनों के लिए सैंतीस वर्ष रखा गया है। और महिलाओं के लिए जो रखा गया है वो क्या है, आरक्षित वर्ग है इसके अड़तीस वर्ष रखा गया है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की महिलाओं के और पुरुषों के लिए रखा गया है कितना, तो चालीस वर्ष रखा गया है अधिकतम उम्र सीमा। सेवन नंबर में दिया गया है निःशक्त अभ्यर्थियों के लिए सुविधा दिया गया है कि निःशक्त अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा में उत्तर देने के लिए उन्हें प्रति बीस मिनट प्रति घंटा की दर से उन्हें दिया जाएगा, यानी कि जितने घंटा की एग्जाम होगा उसके हर एक घंटा में बीस मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। इस प्रकार से दिव्यांग वालों के लिए बहुत सारे दिए गए हैं, निःशक्त वाले अभ्यर्थियों के लिए बहुत सारे छूट भी दिए गए हैं। तो इन सभी चीज़ों को आप ये भी देख लीजिएगा। अब देखते हैं आरक्षण का लाभ कौन कौन ले सकते हैं, आरक्षण के लिए क्या क्या रखा गया है। तो जाति अवश्य प्रमाण पत्र होनी चाहिए, इसके लिए आपके पास देख सकते हैं आप यहाँ स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग आवेदन प्रक्रिया पूर्ण करने की विभिन्न तिथियां, यानी कि कब रजिस्ट्रेशन होगा, कब हम लोग फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं, कब पेमेंट कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में अब हम लोग जान लेते हैं। ऑनलाइन आवेदन पत्र के विभिन्न चरणों को पूर्ण करने की तिथियां दी गई है। रजिस्ट्रेशन करने तथा सूचना दर्ज करने हेतु दिनांक बीस पाँच यानी कि बीस मई से फॉर्म भरना आपका स्टार्ट होगा। बीस मई से लेकर कब तक, तो उन्नीस जून तक आप फॉर्म भर सकते हैं मध्यरात्रि तक। परीक्षा शुल्क भुगतान करने की तिथि दी गई है बाईस जून तक। फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने का डेट दिया गया है पच्चीस जून दो हज़ार बाईस की मध्यरात्रि तक। उसके बाद दिया गया है छब्बीस छः दो हज़ार बाईस से लेकर तीस छः दो हज़ार बाईस बाईस तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में की गई अशुद्धि प्रविष्टि की प्रविष्टि को संशोधित करने के लिए पुनः खोली जाएगी। यानी कि अगर आपका किसी तरह की कोई त्रुटियां हो जाएंगी, कुछ गलतियां हो जाएंगी तो उसको आप संशोधित कर सकते हैं। कब से, तो कर सकते हैं छब्बीस जून से लेकर तीस जून के बीच में। तो फॉर्म Apply करते समय आप थोड़ा सा ध्यान देंगे, खुद से देखेंगे। साइबर में अगर आप फॉर्म फिलअप करवा रहे हैं तो एक बार ज़रूर से खुद से मिला लीजिएगा, उसके बाद ही सबमिट करवाइएगा। इससे होगा कि आपका गलती नहीं होगी। अब परीक्षा शुल्क एग्जाम फी कैसे पेमेंट कर सकते हैं, तो आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके पेमेंट कर सकते हैं। इसमें दिया गया है परीक्षा का स्वरूप, तो किस मोड में एग्जाम होगा, तो ओ एम आर सीट पर परीक्षा होगी, ओ एम आर सीट पर होगी, यानी कि ऑफलाइन मोड में एग्जाम होगी आपका। यहाँ देखिए कि परीक्षा का स्वरूप जो है दिया गया है, परीक्षा एक ही चरण में ली जाएगी और परीक्षा के प्रश्न जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्न रहेंगे, बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे। इसमें एक प्रश्न का तीन अंक रहेगा और प्रत्येक सही उत्तर के लिए आपको तीन अंक दिए जाएंगे और प्रत्येक गलत अंक उत्तर के लिए आपको एक अंक काट लिए जाएंगे।
परीक्षा आपकी दो घंटे की होगी और क्या क्या रहेगा परीक्षा के सिलेबस क्या है तो उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। पूरी सिलेबस को आपको अलग से वीडियो मिल जाएगी। कुल कुल प्रश्न जो है आपको 120 रहेगा और दो घंटे की परीक्षा होगी। हिंदी इंग्लिश रहेगा, हिंदी रहेगा 60 प्रश्न और इंग्लिश रहेगा 60 प्रश्न। उसके बाद आपका एक रीजनल लैंग्वेज रहेगा, इसमें आप कुछ भी रख सकते हैं, उर्दू, संथाली, बंगाली, मुंडारी, खोरठा, खड़िया, कुड़ुक, यानी कि जितने भी दिए गए हैं रीजनल लैंग्वेज उसको आप किसी एक को रख सकते हैं। इसमें आपका सौ प्रश्न रहेंगे जो कि बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। पेपर थ्री में आपका रहेगा सामान्य ज्ञान से प्रश्न, सामान्य अध्ययन से तीस प्रश्न, झारखंड राज्य से संबंधित चालीस प्रश्न और कंप्यूटर ज्ञान एवं कंप्यूटर से हिंदी टंकन से रहेगा आपका पचास प्रश्न। तो ये रहा आज का नोटिफिकेशन Jssc की ओर से जारी किया गया है। तो जो भी कैंडिडेट अगर इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल है तो आप तैयार हो जाइए फॉर्म भरने के लिए, अभी से ही तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। इसमें आप देख सकते हैं कि सामान्य ज्ञान से जो पूछा जाएगा प्रश्न आपका, तो झारखंड से रहेगा आपका चालीस प्रश्न। तो झारखंड से अगर झारखंड की तैयारी आप बेहतर करना चाहते हैं, चालीस में चालीस लाना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हमारे चैनल के माध्यम से झारखंड जीके की तैयारी करवाई जाती है। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़कर झारखंड जीके की बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। झारखंड में जितने भी एग्ज़ाम्स होते हैं सभी एग्ज़ाम्स के लिए झारखंड जीके जो है मस्ट है, कंपलसरी है, झारखंड जीके रहता ही है। तो ये नोटिफिकेशन जो है आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, पहुंचाने की कोशिश करें, ताकि आपके साथ साथ उन्हें भी वैकेंसी की जानकारी हो सके और वो भी वैकेंसी को भर सके। और अगर वीडियो हेल्पफुल लगे, अच्छा लगे, नोटिफिकेशन आपको हेल्पफुल लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि झारखंड से जो भी वैकेंसी आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मैं प्रोवाइड करने की कोशिश करूँगी। और सारी वैकेंसी की नोटिफिकेशन पाने के लिए आप ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑन करके रख लें। तो आज की क्लास, आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ, नेक्स्ट नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ। और आपको फिर से इसी वीडियो का, इसी नोटिफिकेशन का सिलेबस अलग से मिल जाएगा, सिलेबस का वीडियो मिल जाएगा, जहां से आप आसानी से सारी चीज़ों को समझ सकते हैं। पूरी डिटेल में सिलेबस को जानने के लिए हमारे चैनल के साथ कंटिन्यू रहें। तो ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।